दोस्तों आपने देखा ही होगा कि बहुत सारी गाड़ियों में अलग-अलग के कलर के नंबर प्लेट लगे होते हैं तो इसका क्या मतलब होता है आईए जानते हैं दोस्तों कॉमर्शल वेहिकल जैसे टेक्सी, ट्रक, आटो में यलो प्लेट पर प्लेग नंबर लिखा होता है जिसे चलाने के लिए ड्राइवर के पास कॉमर्शल राइविंग परमीट होना जरूरी है तो अब बारी आती है रेट कलर के नंबर प्लेट पर जिसमें वाइट कलर का नंबर लिखा होता है जो कि टेस्ट वेहिकल के लिए रजिस्टर होता है दोस्तो यह manufacturer टेस्ट करने या नई वहिकल को promote करने के लिए इस color पर plate का use करते है दोस्तो white plate पर black color का number लिखा होते है जो कि private vehicle के लिए register होते है जो आम लोग चलाते हैं ऐसे vehicle का commercial use नहीं होता है या सिर्फ private use के लिए allow होते है दोस्तो commercial taxi self driving के लिए यानि की rain पर दी जाती है तो black plate पर yellow number होते है दोस्तो इसे drive करने के लिए commercial driving permit का ज़रत नहीं होता है दोस्तो green plate पर white number का मतलब यह होता है कि यह military vehicle है दोस्तो इसकी सुरुवात में एक arrow होता है यह plate केवल रच्छा मंत्राले नई दिल्ली और army official के लिए ही register होती है दोस्तो अब बारी आते हैं ऐसे number plate के जिसमें number ही नहीं होता जैसे कि राश्च्रपती राज्यपाल बिना license plates के officially गाड़ी को इस्तिमाल करते हैं दोस्तो इन गाड़ीयों की red number plate पर golden color में भारत का प्रतिक बना होता है